तो हेलो, नमस्ते और सत श्री अकाल। आप मेरा नाम है हरमन और आप सभी देख रहे हैं Harman says YouTube channel. आप सभी का वापस से स्वागत है हमारे न्यू वीडियो में। आज की वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं अबाउट the Student Loan, जो कि Education Loan हमारा है, उसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा कि एग्जैक्टली उसकी eligibility क्या है, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट होगी, re-payment कैसे करनी है, interest rate क्या है, ये सब के बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे Student Loan के बारे में, मीन्स कि जो कि हमारा Education Loan भी कहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत में सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि एग्जैक्टली जो हमारा Education Loan है वो कवर क्या करता है। सबसे पहले बताऊंगा कि Education Loan जितनी भी हमारी स्टडीज़ का एक्सपेंस होता है वो सब कवर करता है। और अगर आपको कॉलेज के अंदर अकोमोडेशन लेनी है या फिर तो आपको अदर बुक्स बाय करनी है या फिर डिफरेंट चीज़ें अगर आपको खर्चा करना है, कोई भी कॉलेज से रिलेटेड एक्सपेंस हो कोई भी, वो भी वो कवर करता है। तो ये सब चीज़ें कवर करता है हमारा Education Loan। अब सेकंड हम बात कर लेते हैं कि Education Loan के लिए अप्लाई कौन कर सकता है, मीन्स कि अप्लाई कौन करता है। तो सबसे पहले बताऊंगा जो मेन बोरोवर होता है मनी का, वो हमारा होता है स्टूडेंट, और उसके साथ उसका सिबलिंग, पेरेंट वो होता है। मीन्स कि अगर सिबलिंग कोई उनका हो, मतलब कोई गार्डियन या फिर तो उनके पेरेंट्स हैं, तो वो उनके साथ को एप्लीकेंट होते हैं। तो ये आपका पहले दो चीज़ें हो गई कि कौन अप्लाई कर सकता है और क्या क्या कवर करता है हमारा Education Loan। तो ये पहली हमारी दो चीज़ें होगी। चलिए अब बात करते हैं हम eligibility की और आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे। तो पहले eligibility की हम बात कर लें तो उसमें आपका जो भी स्टूडेंट है वो एक इंडियन सिटीज़न होना चाहिए, क्योंकि हम India में हैं, और उनका जो एडमिशन होना चाहिए वो एक अच्छे से कॉलेज में होना चाहिए, ताकि बैंक वालों को भी लगे कि हाँ इनको लोन की ज़रूरत है, क्योंकि स्टूडेंट को एक अच्छे कॉलेज में जाना है जिसकी फ़ीस स्ट्रक्चर भी अच्छा है। तो ये eligibility हो गई, बस आपको एक इंडियन होना है जिसमें आपका अच्छा एक कॉलेज में एडमिशन हुआ हो। अब हम बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स की। तो डॉक्यूमेंट्स में आपके पास होना चाहिए offer letter from that college. जो भी कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं आप, उसका आपको ऑफर लेटर मीन्स कि आपको वहाँ पे आपका एडमिशन लेटर जो है वो आपको बैंक को देना है। टेंथ ट्वेल्थ की आपकी मार्कशीट हो गई तो वो आपको देनी है। अगर आप मास्टर्स करने जा रहे हैं तो ग्रेजुएशन की मार्कशीट्स भी आपको वहाँ पे देनी होंगी। ये सब चीज़ें एप्लीकेबल होंगी। अब हम बात कर लेते हैं आपको वहाँ पे अपने पेरेंट्स की जो सैलरी की रिसिप्ट्स हैं, मीन्स कि आपके पेरेंट्स की सैलरी का प्रूफ वहाँ पे देना पड़ेगा, या फिर तो आपको इनकम टैक्स का रिटर्न जो है उनका ईयर का वो आपको वहाँ पे देना पड़ सकता है, ताकि आप उनको एग्जैक्टली आइडिया हो जाए कि आपके पेरेंट्स की इनकम क्या है। तो या सैलरी रिसिप्ट्स होगी या तो I T Rs हो गए जो इनकम टैक्स रिटर्न होता है ये। तो ये हमारे डॉक्यूमेंट्स एग्जैक्टली रिक्वायर्ड होते हैं बैंक में।
अब नेक्स्ट हमारी जो बात करते हैं हम, वो हो गई हमारी लोन फाइनेंसिंग की और कोलेटरल रिक्वायरमेंट की। मीन्स कि लोन फाइनेंसिंग के एग्जैक्टली बैंक आपको कितना अमाउंट दे सकता है आपकी स्टडीज़ के लिए। अगर आप वो अमाउंट नहीं चुका पाते तो उनकी सिक्योरिटी या फिर कोलेटरल की रिक्वायरमेंट क्या है। तो पहले आपको बताना चाहूँगा कि जो बैंक है वो अप टू आपके हंड्रेड परसेंट स्टडीज़ के लिए कवर कर सकता है अमाउंट, पर ये डिपेंड रहता है बैंक टू बैंक और आपका कोर्स क्या है और आप कहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। अब एक मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है, अगर आपको India में Student Loan लेना है तो आपको एटलीस्ट जितना भी आप Student Loan ले रहे हैं उसका फाइव परसेंट आपको खुद से फाइनेंस करना पड़ेगा और बाकी आपको बैंक देगा। पर अगर आप ओवरसीज स्टडीज़ के लिए जा रहे हैं, जैसे अगर आप कनाडा पढ़ने जा रहे हैं या फिर तो कोई भी फॉरेन कंट्री में पढ़ने जा रहे हैं, तो एटलीस्ट जो आपका अमाउंट आपको लेना है उसका फिफ्टीन परसेंट आपको खुद फाइनेंस करना पड़ेगा। तो ये हमारा हो गया कि लोन फाइनेंसिंग कितनी आपकी होगी, इसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बात कर लेते हैं कोलेटरल रिक्वायरमेंट उनको कब पड़ती है। अगर आपको चार लाख चार लाख तक का लोन लेना है तो वहाँ पे आपको कोई भी सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं करनी पड़ेगी, आपको वहाँ पे कोई भी आ, उनको सामने से गारंटी नहीं देनी है। अगर हम रीपेमेंट नहीं कर पाए तो आपको हमारी ये चीज़ पे आप ले सकते हैं या फिर तो आपको हम ये चीज़ दे देंगे। चार लाख तक के लोन तक यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने नहीं मिलेगी। पर जब आप साढ़े सात लाख के ऊपर का लोन लेते हैं तब उनको सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट होती है बैंक वालों को, तब आप, तब वो आपसे ज़रूर से एक सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट मांगेंगे। तो चार लाख तक आपको कोई सिक्योरिटी नहीं देनी है। साढ़े सात लाख के ऊपर का जब आप लोन लेंगे तब आपको वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो ये हमारा पॉइंट हो गया लोन फाइनेंसिंग का और क्या कोलेटरल रिक्वायरमेंट बैंक वालों की होती है। तो चलिए अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इंटरेस्ट रेट की, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है किसी भी लोन में। तो आपको बताना चाहूँगा कि जो Education Loan का जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है वो होता है मार्जिनल कॉस्ट लेंडिंग बेस पे। मीन्स कि हमारा मार्जिनल कॉस्ट लेंडिंग रेट जो है, marginal cost based lending rate है, एम सी एल आर आप कह सकते हैं उसको, प्लस एक एडिशनल स्प्रेड होता है, ये दोनों का मिला के हमारा इंटरेस्ट रेट बनता है। जनरली जो ये मार्जिनल स्प्रेड होता है ये होता है one point three point five, one point three five से लेकर थ्री परसेंट तक का ये स्प्रेड एक्स्ट्रा आपको देखने मिलता है अपने इंटरेस्ट पे। तो मैं वो कहना चाहूँगा कि Student Loan जो होता है वो सिक्स टू नाइन परसेंट के बीच में ही आपका चार्ज करेगा इंटरेस्ट रेट, उससे ज़्यादा नहीं होगा। बाकी आपका बैंक टू बैंक वेरी कर सकता है। तो इंटरेस्ट रेट का आपको पता चल गया कि जो एम सी एल आर होता है प्लस जो एडिशनल स्प्रेड होता है, इन दोनों का मिला के इंटरेस्ट रेट बनता है एजुकेशनल लोन का। और ये बैंक टू बैंक वेरी कर सकता है, सिक्स टू नाइन परसेंट देखने मिलेगा आपको इंटरेस्ट रेट, इससे ज़्यादा देखने कहीं पे आपको नहीं मिलेगा। अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं रीपेमेंट की। तो रीपेमेंट में आपको बताना चाहूँगा कि आपकी कि आपका जितने भी रीपेमेंट का जो भी चालू होगा वो आपके पूरी Education जब आपकी हो जाएगी उसके बाद आपको इंटरेस्ट की पेमेंट चालू करनी पड़ेगी।
और रीपेमेंट जो भी आपको लोन की करनी होगी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि बोरोवर होता है स्टूडेंट, तो रीपेमेंट की लोन जो रीपेमेंट करना पड़ता है वो भी खुद स्टूडेंट को ही करना पड़ता है। जब उसकी पढ़ाई चालू होती है स्टूडेंट की, मीन की अगर टू थ्री इयर्स का कोर्स है तब आपको कोई भी इंटरेस्ट पे कर नहीं करना है, आपको बस अपनी स्टडीज़ पे ध्यान देना है पूरी तरह से। पर जब आपकी स्टडीज़ कंप्लीट हो जाती है उसके सिक्स मंथ्स का आपको रिलैक्सेशन पीरियड मिलता है बैंक से। उसके बाद तब तक आप अगर जॉब सिक्योर कर लेते हैं तो आपका जो इंटरेस्ट का चीज़ें हैं वो चालू हो जाएंगी, इंटरेस्ट पेमेंट चालू हो जाएगा। कोई कोई बैंक ऐसा भी होता है कि आपको पढ़ाई के बाद एक साल का भी टाइम देता है, उसके बाद आपका इंटरेस्ट चालू होता है। तो ये सब आपको बैंक टू बैंक वेरी करने मिलेगा, पर सिक्स मंथ तक का तो आपको टाइम मिलता है आफ्टर कंप्लीटिंग योर स्टडीज़, ताकि आप एक अच्छी जॉब सिक्योर कर लें और बाद में आप जो बैंक है उसको रीपेमेंट अपनी चालू कर सकते हैं। अब मैं बात करें तो कि रीपेमेंट का टाइम कितना होता है, तो रीपेमेंट का टाइम आपका हो सकता है पाँच से सात साल के बीच में भी आप रिपे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको देखने नहीं मिलेगी। आप इसको टेन ईयर्स तक भी खींच सकते हैं, आप इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मीन्स कि आप फाइव टू सेवन ईयर्स के बीच में भी पे कर सकते हैं, टेन ईयर्स के बीच में भी पे कर सकते हैं, रीपेमेंट में इसके आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने नहीं मिलेगी। तो यही थी हमारी पूरी इन्फॉर्मेशन जिसमें मैंने आपको बताया कि एलिजिबिलिटी का क्या है, लोन आपको कितना मिलेगा, क्या आपको रिक्वायरमेंट होगी, सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी कि नहीं, बाद में रीपेमेंट कैसे होगा, इंटरेस्ट कैसे होगा। अब हम बात करें कंक्लूजन में, तो कंक्लूजन में आपको यही कहना चाहूँगा कि जब आप Student Loan लेते हैं तो आपको ये बात का ध्यान रखना है कि आपको India में, अगर आप India में Student Loan ले रहे हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी पैसे देखने नहीं मिलेंगे। आपका जो फीस स्ट्रक्चर होगा उसके हिसाब से बैंक सीधे आपके कॉलेज को फीस भेज देगी, आपकी आपके हाथ में कोई भी मनी नहीं आएगा। ये बात का आपको ज़रूर से ध्यान रखना है। Education Loan में आपको ये चीज़ एक देखने मिलती है, फ़ायदे काफ़ी सारे हैं, पर एक चीज़ ये है कि फ़ीस स्ट्रक्चर के हिसाब से वो लोग आपका जितना भी मनी है वो सारा का सारा कॉलेज को भेज देंगे, आपके हाथ में यहाँ पे कोई भी मनी नहीं आता है Education Loan में। ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो कंक्लूजन में आपको ये बताना चाहूँगा मैं कि इसके फ़ायदे भी हैं। अगर आप अपना जो आपका एक खुद का एक पहला पर्सनल लोन हो सकता है एज अ स्टूडेंट, अगर आपको इसको टाइमली रीपे कर देंगे तो आपका जो भी आए क्रेडिट स्कोर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो आगे अगर आपको होम लोन लेना है, व्हीकल लोन लेना है, कोई भी लोन लेना है तो उसमें आपको हेल्प देखने मिलेगी। एक इसका कंक्लूजन में मैं ये पॉइंट भी ऐड करना चाहूँगा कि अगर टाइमली रीपे करेंगे तो आपका क्रेडिट स्कोर इंक्रीज होगा, क्रेडिट स्कोर इंक्रीज होगा तो आगे आपको जो भी लोन्स लेने हैं उसमें आपको फ़ायदा देखने मिलेगा। पर आपको ये बात का भी ध्यान रखना है कि जितना भी मनी है वो सीधे आपके कॉलेज को जाएगा और कहीं आपको मिले देखने मिलेगा नहीं। तो यही थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको Student Loan के बारे में पूरा एक Overview दे दिया है। तो अगर आप अब कभी भी Student Loan ले जाते हैं तो आपको ये वीडियो से पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और Video पे अब आप आ गए हैं, हमारी वीडियो की एंड है। अगर लास्ट तक आ गए हैं तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करके जाइएगा, कमेंट डाउन करिएगा आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है कोई भी टॉपिक पे या फिर कोई वीडियो चाहिए आपको तो भी आप कमेंट डाउन कर सकते हैं, मैं बना दूंगा उस पर। Share करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको भी फंड्स या फिर फाइनेंसिंग की अभी ज़रूरत है और Student Loan लेने के बारे में वो सोच रहे हैं तो ज़रूर से उनके साथ Share करिए।
आपको बताना चाहूँगा कि एंड स्क्रीन पे आपको जितने भी फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई है, तो एंड स्क्रीन पे वो वीडियो चेकआउट करिएगा, उसके बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। एग्जैक्टली आपको अगर ओवरसीज़ पढ़ने जाना है, मीन्स कि डिफरेंट कंट्री में पढ़ने जाना है, तो आपको कितने फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी। अब चैनल पे आ गए हैं तो हमारे सौ सब्सक्राइबर्स का गोल जो है वो काफ़ी पास है। हम एक सब्सक्राइबर चाहिए हमको ज़रूर से। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करके जाइएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूलें, यहाँ पे यूज़र नेम होगा मेरा, आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिए, वहाँ पे भी इन्फॉर्मेटिव रील्स मैं रोज़ पोस्ट करता रहता हूँ, तो वहाँ से भी आपका डेवलपमेंट हो जाएगा। टिल देन मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियोस देखते रहें, एंड स्क्रीन की वीडियो चेकआउट करना बिल्कुल ना भूलें। हरमन साइनिंग।